दोस्तों, नमस्कार। आपका फिर से हार्दिक स्वागत है हमारे इस चैनल StudywithRSM में। दोस्तों, आज अपन सीखेंगे इस वीडियो के अंदर, जिसमें आप लोगों ने काफ़ी रिक्वेस्ट की थी कि फॉर्म 16 income tax से संबंधित अपन कैसे तैयार करें, इसके बारे में अपन सीखने जा रहे हैं। तो मैंने तीन चार घंटे के बाद में इस चीज़ को Paymanager पे ढूँढने की कोशिश की है और आपको जानकर खुशी होगी कि वो चीज़ जो अपन ढूँढने जा रहे थे, जो करने जा रहे थे, वो हमें मिल चुकी है। और अब अपन फॉर्म सोलह ए, जो फॉर्म सोलह होता है income tax सम्बंधित, वो अपन तैयार कर सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको लॉगिन होता है, होना होता है इस पर Paymanager पे। जैसे ही आप लॉगिन हो जाएँगे, लॉगिन होने के बाद में आपको मैं बता दूँ कि सबसे पहले आपको जाना होता है रिपोर्ट में। और ये जो चीज़ें मैं क्रम से बता रहा हूँ दोस्तों, इस चीज़ को आपको सीरियल वाइज जानना ज़रूरी है। ठीक है दोस्तों, ये पूरी चीज़ अपन जानेंगे इस वीडियो के अंदर। लास्ट तक हमारे साथ बने रहिए ताकि पूरी जानकारी आपको मिल सके और इसके बारे में अपन पूरा जान सकें। तो सबसे पहले जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है, ये रिपोर्ट रिपोर्ट में जाना है। रिपोर्ट में जाने के बाद में आपको डीडीओ रिपोर्ट में जाना है और डीडीओ रिपोर्ट में जाने के बाद दोस्तों, इस डीडीओ रिपोर्ट के अंदर ही आप इधर आ जाएँगे और यहाँ आने के बाद में आपको ये जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है डीडीओ रिपोर्ट रिलेटेड, यहाँ आ जाएँगे। तो इसके नीचे वाला जो ऑप्शन है जो आपको दिखाई दे रहा है दोस्तों, एम्प्लॉय रिलेटेड रिपोर्ट, इसमें आ जाएँ। और इसमें आने के बाद में आपको जो ये यहाँ से जो ये income tax क्वार्टरली रिपोर्ट दिखाई दे रही है और ये दोनों, तो क्वार्टरली रिपोर्ट जो income tax सम्बंधित है वो यहाँ से देख सकते हैं आप। और income tax रिपोर्ट इसको मैं देखना चाह रहा हूँ, तो सबसे पहले ये रिपोर्ट आप देख लें। तो जो डीडीओ ये रिपोर्ट है income tax संबंधी रिपोर्ट, जिसमें कि डीडीओ डिडक्शन करता है और क्वार्टरली जमा कराता है उसके बारे में, तो अपन इसमें जान लेते हैं दोस्तों। एक ग्रुप का मैं जान के आपको दिखा देता हूँ कि जैसे अप्रैल महीने से और पूरे साल का जैसे मैं जानना चाह रहा हूँ, तो यहाँ आप सेलेक्ट कर लेंगे। चलिए दोस्तों देख लेते हैं। सबसे पहले ईयर सेलेक्ट करना है, किस महीने से किस महीने तक का आप टैक्स income tax रिपोर्ट देखना चाहते हो और कौन से ग्रुप से देखना चाहते हो, ग्रुप सेलेक्ट कर ले। और यहाँ पीडीएफ, डोस रिपोर्ट, एक्सेल रिपोर्ट किसमें देखना चाहते हो, तो जैसे पीडीएफ रिपोर्ट में अपन देखना चाहते हैं और सबमिट कर दें। जैसे सबमिट करेंगे आप दोस्तों, तो आपकी रिपोर्ट बनकर जो है आपके सामने डाउनलोडिंग का ऑप्शन आ जाएगा, इसको डाउनलोड कर लीजिए। और डाउनलोड करने के बाद आप जो जैसे इसको डाउनलोड के बाद अपन इस रिपोर्ट को देख सकते हैं, जो मैं आपको दिखा देता हूँ अभी। तो इस रिपोर्ट का आप जैसे ही ओपन करेंगे तो ये पूरा जो आपका सात आठ नौ नौ महीने की जो रिपोर्ट है वो आपके सामने क्वार्टरली जिसको बोलते हैं, वो रिपोर्ट आपके सामने ओपन हो जाएगी। इसको अपन देख लेते हैं अभी। चलिए दोस्तों, ये रिपोर्ट आपके सामने तैयार है। अब इसमें से आप टैक्स देख सकते हैं। ये रिपोर्ट टैक्स के लिए मैंने बता दिया आपको कि इससे अप्रैल से लेकर अक्टूबर महीने तक की, यानी नवंबर महीने की सैलरी अभी पे नहीं हुई है, तो इस वजह से इनका नहीं दिखा रहा। तो ये प्रत्येक का इनका ये दिखा रहा है income tax और यहाँ ग्रोस टोटल।
ग्रॉस अमाउंट कितना बन रहा है और income tax कितना बन रहा है पूरा इसमें दिखा रहा है। तो इस प्रकार से सभी एम्प्लॉय का आप अपने जिस ग्रुप के अंदर है सबका आप देख सकते हो, जिस प्रकार से इस एम्प्लॉय का कोई भी income tax नहीं कट रहा, और नीचे भी आप देख सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप आसानी से यहाँ से देख सकते हो। अब मैं बताता हूँ आपको कि ये तो है रिपोर्ट चेक करनी। इसके बाद में आप जैसे फॉर्म 16 income tax का तैयार करेंगे तो सबसे पहले आपको जाना होता है मास्टर डाटा में। मास्टर डाटा के बाद में नीचे आ जाएंगे दोस्तों। नीचे आने के बाद जो income tax AC के एंट्री दिखाई दे रही है, इसको आपको सबसे पहले एंट्री करनी होती है। ये एंट्री क्या है इसके बारे में आपको बता दूं कि इस एंट्री के अंदर ये दोस्तों वो एंट्री है जिस क्वार्टरली डीडीओ जमा कराता है। income tax काटने के बाद डीडीओ को क्वार्टरली सबमिट करना पड़ता है जो टैक्स, उस टैक्स के बारे में। तो ये टैक्स से डीडीओ यहाँ पर इसकी एंट्री कर देगा। यहाँ ईयर सेलेक्ट करने के बाद में इसकी एंट्री कर देगा कि इसने क्वार्टरली कितना कितना इस एम्प्लॉय के लिए, स्पेशल एक एम्प्लॉय, जिस एम्प्लॉय को आप फॉर्म 16 तैयार कर रहे हो उसके लिए ही आप यहाँ पर भरना होगा। तो जैसे मैं एक एम्प्लॉय का यहाँ पर भर देता हूँ क्वार्टरली, जैसे डीडीओ ने जो जो इसमें सबमिट कराया, जो जमा कराया वो मैं भर देता हूँ। दोस्तों ध्यान रहे यहाँ कि यहाँ चारों क्वार्टरली जो क्वार्टर हैं उनका आपको फिलअप करना होगा। अगर एक क्वार्टर छोड़ देंगे तो भी ये फिलअप नहीं हो पाएगा। ये मैं एक डेमो के रूप में आपको बता रहा हूँ। लास्ट में इसका जैसे आप मार्च के अंदर जो फाइनेंशियल ईयर एंड हो जाता है उसके बाद में इसका करना होता है, लेकिन इसको एक डेमो के रूप में बता रहा हूँ। फिर इसको आप सबमिट कर देंगे। चारों क्वार्टर का भरने के बाद आप इसमें यहाँ से सबमिट कर दें और जैसे आप सबमिट कर देंगे तो आपका डाटा सक्सेसफुल इस प्रकार से आएगा। यहाँ से इसको ओके कर दें और ओके करने के बाद दोस्तों इस प्रकार से प्रकार से फ्रेंड्स ये क्वार्टर आप फिलअप कर लेंगे। सबसे पहला काम ये। तो इसमें आपको मैंने बता दिया कि क्वार्टरली आप देखेंगे कैसे, तो इसका मैंने रिपोर्ट में जाके आपको बताया था अभी। तो इस प्रकार से आप रिपोर्ट क्वार्टरली जो है तीन तीन महीने की जो अपन जमा कराते हैं, सबमिट कराते हैं income tax department को डीडीयू की तरफ से, वो कर लेंगे। अब दूसरा काम दोस्तों आपको ये बिल प्रोसेसिंग में आना है और बिल प्रोसेसिंग में आने के बाद में जो tax cal income tax calculation है इस पर आपको, इस ऑप्शन पे आपको आना है और इसको क्लिक कर दें। फिर दोस्तों जैसे आएंगे तो आपको दिखाई दे रहा है ऊपर इसके अंदर हेडिंग में कि income tax detail फॉर्म 16, तो यहाँ से फॉर्म 16 तैयार हो जाएगा आपका। आप यहाँ पर जो फाइनेंशियल ईयर है वो सेलेक्ट करें, जो फाइनेंशियल ईयर है, और यहाँ पर आपको ग्रुप सेलेक्ट करना है, तो ग्रुप सेलेक्ट मैं कर लेता हूँ। जैसे आप ग्रुप सेलेक्ट कर लेंगे इसके एम्प्लॉय साइड के अंदर यहाँ पर आ जाएंगे। दोस्तों इसमें से कोई भी एक एम्प्लॉय आप सेलेक्ट कर लें जिसका आप बनाना चाह रहे हैं, जिसका आपने ए ए सी के एंट्री फिलअप किए, उसका क्वार्टर का आपने ए सी के एंट्री फिलअप किए उसका ही यहाँ पर आएगा। इसलिए ध्यान रहें कि उसी एम्प्लॉय को आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना होगा उस ग्रुप के। तो इसको मैं सिलेक्ट कर लिया। चलिए यहाँ पर आप देख लेते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर जैसे आप ये एंट्री करेंगे इसके बाद में आपको इस प्रकार से यहाँ शो होने लग जाएगा, यहाँ फ्रॉम टू। तो फाइनेंशियल ईयर आपको पता है कि 1 मार्च 2018 से ये जो है 1 अप्रैल 2018 से मार्च 2019 तक का ये फाइनेंशियल ईयर है। यहाँ उस एम्प्लॉय की डिटेल आ जाएगी। डिटेल डिटेल आने के बाद नीचे दोस्तों अपन देख लेते हैं, अभी आपको बता देते हैं।
चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आप बेसिक देख लेंगे तो ये बेसिक टोटल जो है फाइनेंशियल ईयर इसका कैलकुलेट कर लेगा। इसके बाद में डीपी कुछ है नहीं, जो है तो आप डीपी में इस डाल सकते हो। और उसके बाद में यहाँ पर आप डीए, तो डीए अगर माइनस आ रहा हो तो इसको हटा दें, प्लस कर लें। और एचआरए यहाँ पर फिलअप होगा आपको। और अदर के अंदर जैसे ये छः हज़ार सात सौ चौहत्तर रुपये बोनस का दिखाई दे रहा है तो यहाँ पर हो जाएगा। टोटल ग्रॉस इनकम ये और ये इनकी, और अगर इसको थोड़ा आपको लग रहा है कि कुछ इसमें कमी आ रही है तो इसको रिफ्रेश कर लें। और रिफ्रेश करने के बाद में इसके अंदर ये आपका अमाउंट दिखाई देने लग जाएगा। जैसे रिफ्रेश करने के बाद ये माइनस वाला निशान दिखाई दे रहा है आपको, तो ये यहाँ पर कम ग्रोस हो गया, तो इस माइनस को आप हटा दें क्योंकि डीए पर income tax लगता है। तो अब दोबारा इसको रिफ्रेश करें और रिफ्रेश करने के बाद अमाउंट आपको दिखाई देने लगे। अब दोस्तों ये जो आपको यहाँ पर आगे से आगे बढ़ते जाते हैं, इसमें पूरा डिटेल दिया हुआ है फॉर्म सोलह का, तो वो अपन भर लेते हैं। जैसे ग्रोस सैलरी, ग्रोस सैलरी के प्लस का ये जो सिंबल दिखाई दे रहा है आपको, इस सिंबल पे आप क्लिक करें और सिंबल पे जैसे आप क्लिक करेंगे आपको इस प्रकार से यहाँ पर दिखाई देगा। इस ऑप्शन में से कुछ फिलअप करने वाला डाटा हो तो आप यहाँ से फिलअप कर लें। जैसे यहाँ ग्रोस ग्रोस सैलरी ये दिखाई दे रही है, लेस ट्रांसपोर्ट अलाउंस अगर आपके लिए एप्लीकेबल हो तो यहाँ से फिलअप कर दें। और उसके बाद में इसमें जो भी एग्जेम्प्टेड अलाउंस अगर कोई हो आपको तो यहाँ पर कर दें। और यहाँ दोस्तों जो है ये टोटल सैलरी है एक दो तीन, तो इन दो तीन चार को एक प्लस करके एक में से घटा देगा और यहाँ पर इसको आप इवेलेट कर लें। तो इवेलेट करने के बाद में ये टोटल आपको यहाँ पर ये दिखाई देने लग जाएगा। अब हाउस प्रॉपर्टी संबंधित है तो हाउस प्रॉपर्टी संबंधित ही इस पर क्लिक कर लें और प्लस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख लें कि हाउस प्रॉपर्टी के अंदर क्या क्या आ रहा है। तो हाउस प्रॉपर्टी का जो भी आपका इनकम बढ़ती है उसका आपका टैक्स लगता है यहाँ पर, तो यहाँ पर आप प्रोफेशनल टैक्स कुछ हो तो आप यहाँ पर भर सकते हैं। और फिर आप दोस्तों तीन नंबर पे आ जाएं। तीन नंबर ऑप्शन पे आने के बाद में आपको नेट इनकम, तो नेट इनकम पे आपको इसमें आप देख लीजिए कि नेट इनकम में दोस्तों income from NSC, income from other source अगर कोई हो आपकी तो यहाँ पर आप फिलअप कर सकते हो। Income from interest on post office saving, तो सेविंग से संबंधित कोई भी इनकम हो पोस्ट ऑफिस से संबंधित तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। और सेविंग बैंक से संबंधित इंटरेस्ट से संबंधित हो तो यहाँ पे यानी बैंक के अंदर आपने इंटरेस्ट के रूप में पैसा जमा करा रखो तो यहाँ तो ये कर लें और इसके बाद में टोटल को इवैल्यूएट कर लें यहाँ। तो जैसे ये टोटल को इवैल्यूएट कर लेंगे तो एक दो तीन तीनों को प्लस कर देगा। प्लस करने के बाद में आपको नौ लाख ये दिखा रहा है। ओके दोस्तों, फिर यहाँ हो गया रिबेट। तो रिबेट आपको बताया अस्सी सी के तहत जो मैक्सिमम रिबेट है वो डेढ़ लाख रुपए का भी है, तो ये आपको रिबेट मैक्सिमम मिलता है। तो यहाँ पर आप क्लिक करें प्लस पे, प्लस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने चलिए दोस्तों यहाँ आपको जो है जीपीएफ का ऑटोमेटिक लेगा, जितना जीपीएफ बनता है आपका पूरे फाइनेंशियल ईयर का। एसआई का जो यहाँ पर आ जाएगा ग्रुप इंश्योरेंस एसआई वगैरह टोटल ये दोनों प्लस कर देगा यहाँ पर ऑटोमेटिक। और यहाँ दोस्तों L I C L I C इसके अलावा अगर एल आई सी कुछ हो तो यहाँ पर इसको प्लस कर दें। ये तो सैलरी से डायरेक्ट डिडक्ट होने वाली है, इसके अलावा कुछ हो तो उसको आप यहाँ से ऐड कर सकते हो। पीएलआई को यहाँ से ऐड कर दीजिए, जो पीएलआई बढ़ रही हो तो ये ऐड करनी पड़ेगी। ये ऑलरेडी ऐड की हुई है, इसलिए आपको यहाँ पर ऐड कर सकते हैं पीएलआई। पीएलआई एस के ऐड कर पीपीएफ में अगर आपने दस या टेन ईयर का कुछ ले रखा है पीपीएफ का तो यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। एनएसएस का कुछ हो तो यहाँ ट्यूशन फीस अगर हो तो वो मैंने ऐड करके दिखाया है यहाँ, तो यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं। यहाँ जीरो दिखाएगा आपको। फाइव ईयर अगर एफडी बैंक से पोस्ट ऑफिस से ले रखी है इंटरेस्ट के रूप में तो यहाँ पर ऐड करें। पेंशन फंड का कोई अदर हो तो यहाँ पर ऐड करें। ठीक है दोस्तों, और ये पूरा ऐड करने के बाद में आपको इवैल्यूएट करना है। इवैल्यूएट करने के बाद में जैसे आप इवैल्यूएट कर लेंगे इसको तो ये मैक्सिमम आपको बता रहा है कि डेढ़ लाख रुपये ऊपर दिखा रहा है, मैक्सिमम डेढ़ लाख ओनली, तो यहाँ पर ये दिखाएगा। तो ये टोटल एक लाख पचास हज़ार नौ सौ बावन रुपये हो रहा है, लेकिन ये डेढ़ लाख की आपको छूट देगा। ठीक है दोस्तों, अब ये चार में से जो आपका टोटल इनकम थी आपकी चार की पाँच में से ये घटा देगा, क्योंकि ये टैक्स डिडक्शन से छूट वाली है, रिबेट वाली है। तो यहाँ पर इसमें इवैल्यूएट दोबारा करें तो दोबारा आप इवैल्यूएट यहाँ नीचे करेंगे छः नंबर पे, तो छः नंबर पे इवैल्यूएट करते ही आपका ये जो है सही कैलकुलेशन आठ लाख दस हज़ार तीन सौ छः रुपये आ गए, यानी कि ये डेढ़ लाख रुपये यहाँ से डिडक्ट मतलब घट गए, माइनस हो गए। ओके दोस्तों, अब उसके अलावा चैप्टर सिक्स के अंदर अगर आपका कोई डिडक्शन है तो यहाँ यहाँ पर आप ऐड करें। तो चैप्टर सिक्स के अंदर क्या आता है, जो अदर डिडक्शन आता है तो डेढ़ लाख के अलावा आता है। इसमें क्या होता है, मेडिकल इंश्योरेंस हो सकता है जो आपको दिखाई दे रही है, ये ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं दोस्तों, इसको ध्यान से देखिए। मेडिकल इंश्योरेंस अस्सी डी के तहत जो होता है वो, जैसे आपने मान लो कोई इंश्योरेंस करा रखा है मेडिकल का इंश्योरेंस का, तो यहाँ भर सकते हो आप। और मेडिकल इंश्योरेंस अस्सी डी अदर्स हो तो यहाँ भर सकते हो दूसरा। और सीनियर सिटीजन के लिए यहाँ पर आपको ऐड करना है, मेडिकल ट्रीटमेंट यहाँ ऐड करना है। डोनेशन अगर आप दे रहे हो किसी संस्था को डोनेशन दे रहे हो जो अस्सी जी के तहत जो संस्था होती है, जैसे अपने विद्यालय के अंदर एसएमसी जो होती है वो अस्सी जी के तहत होती है, तो उसके अंदर भी आप डोनेशन दे सकते हो, वो यहाँ पर लगाना है। फिजिकल हैंडीकैप्टेड है वो यहाँ ऐड करें। इन्वेस्ट अंडर इक्विटी सेविंग के अंदर है तो यहाँ पर ऐड करें। हायर एजुकेशन से लोन ले रखा है तो ये अस्सी ई के तहत यहाँ पर आपको ऐड करना है। और गवर्नमेंट कंट्रीब्यूशन एनपीएस जिसको बोलते हैं, पचास हज़ार रुपये तक की आपको छूट ले सकते हो। इसमें जो टीयर टू होता है, जो एक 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 दो हज़ार चार के बाद में एम्प्लॉय लगे हैं उनको आपको पता है एनपीएस में जमा होता है पैसा, तो वो पैसा आप टीयर टू और टीयर वन तो गवर्नमेंट का अनिवार्य होता है, टीयर टू आप स्वैच्छिक ले सकते हो, तो इसमें पचास हज़ार रुपये तक आप ले सकते हो। और less interest on deposit on saving account जो है इसके अंदर ये भर सकते हो। Relief under section eighty nine, eighty nine के अंदर आपका रिबेट मिलता है। आपका पीछे अगर लास्ट ईयर किसी दो सालों का अगर आपका एरियर बचा हो तो उस दौरान का टैक्स का जो डिफरेंस आता है वो यहाँ भरना होता है। और फिर आप इसमें इन सबको जो है आपको दिखाई दे रहा है टोटल करेगा ये, तो सबका डिडक्शन जो है इसको टोटल कर लेगा, यहाँ इवैल्यूएट कर लेगा। तो इसको इवैल्यूएट कर लेते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर ये जैसी इवेलुएट करने के बाद ये आपका टोटल जैसे मैंने दस हज़ार भरा है तो ये दस हज़ार मैंने भरा है, एक, एक डेमो के रूप में आपको बता रहा हूँ, आप इस प्रकार से भर सकते हो। तो ये दस हज़ार भरने के बाद में आप इसको यहाँ से कर लें सेव, और सेव करने के बाद दोस्तों जैसे ही आप सेव कर लेते हैं तो सेव करने के बाद में डाटा सक्सेसफुली आ जाएगा, इसको ओके कर दें। और ओके करने के बाद नीचे थोड़ा इसको ड्रैग करें, ड्रैग करने के बाद बैलेंस टैक्स ऑन, जो टोटल बैलेंस आपका टैक्स का है वो छप्पन हज़ार सात सौ सात रुपये बनेगा इसमें। To be deducted for the remaining four month, यानी कि चार महीने सैलरी के बचे हैं, इन चार महीनों में आपको पर मंथ चार चौदह हज़ार एक सौ सत्तर रुपये कैलकुलेट कर दिया इसने कि इस इस हिसाब से आप अगर काटोगे तो आपका टैक्स लास्ट महीना जो फरवरी महीने तक का है वो पूरा हो जाएगा। ओके दोस्तों, ये आपका काम हो गया। इसमें कोई गड़बड़ हो तो इसमें दोबारा कर सकते हो। अब आप यहाँ से फॉरवर्ड कर दें डी डी ओ, तो इसको जैसे ही इस पर क्लिक करोगे तो इस पर क्लिक करते ही डी डी ओ को फॉरवर्ड हो जाएगा। ओके दोस्तों, अब आपका ये फॉर्म सोलह तैयार हो गया। इस फॉर्म सोलह तैयार हो गया, इसके बाद में इसको कैसे देखोगे इसके बारे में अपन नेक्स्ट आगे जानते हैं। चलिए दोस्तों, अब आप रिपोर्ट में जाएंगे और रिपोर्ट में जाने के बाद में आपको डी डी ओ रिपोर्ट में जाना होता है। डी डी ओ रिपोर्ट में जाने के बाद दोस्तों आप डी डी ओ रिलेटेड रिपोर्ट इसमें आ जाएंगे और डी डी ओ रिलेटेड रिपोर्ट से नीचे जो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है एम्प्लॉय रिलेटेड, इसमें आपको आना होगा। और यहाँ आने के बाद में आप दोस्तों ध्यान से देखिए, यहाँ आने के बाद में आपको जो इस रिपोर्ट में आने के बाद में आपको नीचे आ जाना है और नीचे कहाँ आना है, ये ये जो दिखाई दे रहा है फॉर्म सोलह रिपोर्ट, इसमें आ जाना है। यहाँ आने के बाद इस पर आप क्लिक कर दो और जैसे आप फॉर्म सोलह इस पर क्लिक करोगे, आपको मैं पूरा दिखाऊंगा दोस्तों, लास्ट तक बने रहिए और देखते रहिए क्योंकि पूरी जानकारी आप इस पूरा वीडियो देखोगे तभी जान पाओगे। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले फाइनेंशियल ईयर अठारह उन्नीस से सेलेक्ट कर लो, ग्रुप जिसका ग्रुप जिस ग्रुप का आप बना रहे हो उसका आप सेलेक्ट कर लो। तो यहाँ पर मैं ग्रुप सेलेक्ट कर लेता हूँ। अभी ये प्रोसेसिंग हो रहा है, इसके बाद में ग्रुप सेलेक्ट कर लो, ग्रुप मैंने सेलेक्ट कर लिया। ग्रुप सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप एम्प्लॉय सेलेक्ट करो और यहाँ पर फिर एम्प्लॉय का नेम सेलेक्ट कर लो, जिस एम्प्लॉय का आपने बनाया अभी फॉर्म सोलह उसको सेलेक्ट कर लें। और यहाँ सेलेक्ट करने के बाद में आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस ओपन हो जाता है। और यहाँ आपको करंट ऑफिस ओनली, तो करंट ऑफिस ओनली के लिए आप करंट ऑफिस ओनली पे टिक मार्क कर सकते हो ताकि अपना ऑफिस जो है उससे सम्बंधित ही ये आ जाएगा। इसमें यहाँ पर आपको सबमिट करना होगा, तो यहाँ कर दीजिए सबमिट। और जैसे आप सबमिट कर देंगे आपके नीचे एक कुछ ऑप्शन और आ जाएंगे जिसमें आपको पीडीएफ, डॉस वगैरह या एक्सेल सम्बंधित कुछ से मांगेगा। तो जैसे ये यहाँ पर हो जाता है दोस्तों, आप इस पर देख लो, यहाँ पर ये show PDF, show sign PDF, तो यहाँ पर पीडीएफ शो वाला इस पर क्लिक कर लें। जैसे इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने ये यहाँ से डाउनलोडिंग मांगेगा, डाउनलोडिंग को आप सेव कर लें। और दोस्तों सेविंग यहाँ पर आपको दिखाई देने लग जाएगा, डाउनलोडिंग जहाँ पर भी आपका विंडो में हो रहा है, और इसको आप कर लें ओपन। ओपन करने के बाद इसमें फॉर्म सोलह तैयार है, आप देख।
चलिए दोस्तों, यहाँ पर आपका नाम वगैरह सब ऊपर आ जाएंगे, यहाँ टेन नंबर आएंगे आपके और यहाँ पर आपके आएंगे पैन नंबर, जो एम्प्लॉय के पैन नंबर है। अब हमने जो एक्नॉलेजमेंट ए सी के के अंदर एंट्री की थी सबसे पहले, वो मैं आपको यहाँ बता रहा था। चारों क्वार्टरों की एंट्री इस प्रकार से आ जाएगी। जिस एम्प्लॉय की डीडीओ ने क्वार्टरली जो डिडक्शन जो इनकम होता है, income tax टैक्स होता है, डिडक्शन होता है, वो जमा कराता है डीडीओ income tax department को, वो यहाँ पर आपको शो हो जाएगी। यहाँ पर पीरियड आ जाएगा कि एक चार दो हज़ार अठारह से इकतीस से तीन दो हज़ार उन्नीस तक यहाँ पर ईयर आ जाएंगे। इसके बाद में नीचे ये पूरा आपके डिटेल दोस्तों आ जाएगी, जो अपन देख लेते हैं अभी। चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पर इनकी टोटल इनकम ये शो हो रही है और ये डिडक्शन यहाँ पर जो टोटल इनकम शो होने के बाद में ये डिडक्शन यहाँ आ रहा है। तो इस डिडक्शन के अंदर चैप्टर सिक्स के अंदर क्या आ रहा है और ये पूरा इसने दिखा दिया है। तो अब ये आप ध्यान से देखें दोस्तों कि टोटल जो इनकी डिडक्शन है वो एक लाख जो मैंने आपको दिखाई थी, ये डेढ़ लाख ही, ही मान्य होगी, तो डेढ़ लाख यहाँ हो गया। दस हज़ार जो है चैप्टर सिक्स ए के अंदर हो गया, तो सिक्स ए वाला अलग सेक्शन के अंदर आ गया और ये टोटल एक लाख साठ हज़ार की हुई। अब आप इनके पास इनकम जो टैक्सेबल इनकम जो है वो चाहिए आठ लाख। अब आठ लाख में से दोस्तों अब रिबेट कितना मिला है, तो टैक्स ऑन टोटल इनकम जो है आपकी वो ये दिखाई दे रही। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर जो इतना ये टैक्स बन गया इनका टोटल, अब इस पे जो आपको ये दिखाई दे रहा है जो आपका cess in education cess tax हो जाता है वो two percent plus one percent जो ये दो हज़ार एक सौ सतहत्तर रुपये लग गया और यहाँ पर आपका टोटल टैक्स ये बन गया है। अभी आपने इस टैक्स में से जो relief under section eighty nine कुछ भी नहीं है, टैक्स पेएबल जो आपका ये दिखाई दे रहा है ये टैक्स पेएबल हो गया। इसके बाद में आपका जो है ये टैक्स होने के बाद में ये इतना टैक्स आपका नीचे बच गया। ठीक है दोस्तों, अब आपने जो टैक्स ऑलरेडी टैक्स से deducted and deposit into the central government account में आपने जमा करा दिया, तो वो ये इस प्रकार से दिखाई दे रहा है कि मई महीने के अंदर दो हज़ार रुपये, फिर जून के अंदर जो है हज़ार रुपये, फिर ये अगस्त में ज़्यादा कटा है और ये एरियर का है कुछ, तो इसके बाद में ये आपका टैक्स इस प्रकार से दिखाई दे रहा है। और यहाँ पर इनका जो डीडीओ का नाम वगैरह आ जाएगा और ये सर्टिफाइड बता दिया इन्होंने कि इतना टैक्स आपका ऑलरेडी जमा हो चुका है, टोटल टैक्स ये बता दिया। और यहाँ पर आ जाएगा और यहाँ पर डीडीओ के जो रिस्पॉन्सिबल टैक्स डिडक्टर उनके साइन, फुल नेम, डेजिग्नेशन वो लग जाएगी और इस प्रकार से आपका फॉर्म सोलह तैयार हो जाएगा। अब दोस्तों फॉर्म सोलह तैयार होने के बाद में आपको मैं Paymanager पे दोबारा ले जाता हूँ और यहाँ दिखा देता हूँ कि अब आपने जो फॉरवर्ड किया था उस फॉरवर्ड का क्या मतलब है। तो इस प्रकार से आप फॉर्म सोलह तैयार हो गया। अब आप ऑथराइजेशन में जाइए। ऑथराइजेशन में जाने के बाद आप यहाँ नीचे आइए और यहाँ आने के बाद आपको टैक्स से income tax rebate tax revert वाला जो दिखाई दे रहा है तो ये आपका यहाँ पर शो हो जाएगा। तो यहाँ जैसे आप इसको ओपन कर लेंगे, ओपन करने के बाद में आपको इस प्रकार से यहाँ पर दिखाई देने लग जाएगा। यहाँ पर आप ईयर सेलेक्ट कर लें। ईयर सेलेक्ट करने के बाद उस ग्रुप को सिलेक्ट करें। ग्रुप्स को सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ से आप इसको रिवर्ट कर सकते हो। तो ये डी डी ओ फॉरवर्ड हो गया था, इसको आप रिवर्ट करो। इस प्रकार से आपने आज जाना दोस्तों इस वीडियो के अंदर कि आपने फॉर्म 16 जो है Paymanager पे किस प्रकार से आप तैयार कर सकते हो। तो ध्यान रहे कि जो मैंने ए सी की एंट्री बताई थी मास्टर के अंदर आके, ये एंट्री आपको उसी एम्प्लॉय की बार बार करनी होगी जिस एम्प्लॉय का आप फॉर्म 16 तैयार करना चाह रहे हो। ठीक है दोस्तों, तो ये आपको डिलीट करके बार बार एंट्री करनी होगी। तो ये था जो आपके दोस्तों की डिमांड पे, जो कई दिनों से डिमांड हो रही थी और मैंने भी चार पाँच घंटे की मेहनत के बाद में ये वीडियो तैयार किया है, जो ढूंढ के मैंने फॉर्म 16 तैयार किया आपके लिए। तो दोस्तों इस प्रकार से फॉर्म 16 तैयार कर सकते हो। इसमें किसी प्रकार की गलती हो तो आप income tax department के जो ऑर्डर हैं उसको अधिकृत माने। ठीक है दोस्तों, thank you. Next video में जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।